कामधेनु गाय की उत्पत्ति समुद्र मंथन से हुई थी। यह एक चमत्कारिक गाय तो थी ही, जिसके दर्शन मात्र से ही सभी प्रकार के दुख दर्द दूर हो जाते थे। दैवी शक्ति से संपूर्ण यह गाय जिसके पास भी होती थी, उसे संपूर्ण प्रकार का लाभ प्राप्त होता था। इस गाय के दूध को अमृत के समान माना जाता था। यह कामधेनु गाय तो काफ़ी विशिष्ट थी, लेकिन हमारे सनातन धर्म में भी गाय को काफ़ी विशिष्ट माना जाता है। सनातन धर्म में तैंतीस प्रकार के देवी देवताओं का वास गाय में माना जाता है। ये देवता बारह आदित्य, आठ वसु, ग्यारह रुद्र और दो अश्विन कुमार हैं, जो कुल मिलाकर तैंतीस देवी देवता माने जाते हैं। गाय का सबसे महत्वपूर्ण स्थान गाय के शरीर में उत्पन्न सूर्य केतु नाड़ी है, जो कि गाय के पीठ पर उभरी हुई स्थान है और यही स्थान सूर्य केतु नाड़ी के नाम से जानी जाती है। यही सूर्य केतु नाड़ी वातावरण को स्वच्छ बनाते हैं और किसी भी प्रकार के हानिकारक विकिरण को हटाते हैं। यह पर्यावरण के लिए काफ़ी लाभदायक है। दूसरी ओर सूर्य केतु नाड़ी सूर्य के संपर्क में आने से स्वर्ण का उत्पादन करते हैं, जो गाय के दूध में, मूत्र में और गोबर में मिलती है। यही दूध हमारे शरीर के लिए काफ़ी लाभदायक होती है और यह गाय जो गोबर उत्पन्न करती है, यह हमारे खेतों को काफ़ी उर्वरक बनाती है और गाय का मूत्र बहुत सारी औषधियों को बनाने में काफ़ी कारगर होता है। भारत में गाय को काफ़ी पूजनीय स्थान दिया जाता है। हमारी संस्कृति में या हमारे सनातन धर्म में गाय को माता के रूप में ही पूजा जाता है। गाय को हम गौ माता के रूप में उच्चारित करते हैं। गौ माता को मातृत्व का और समृद्धि का भी प्रतीक माना जाता है। हमारे सनातन धर्म में इस प्रकार से भी कहा जाता है कि सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए गाय की सेवा करनी चाहिए। देसी गाय के गोबर में कम से कम 300 करोड़ प्रकार के जीवाणु प्राप्त होते हैं। गाय काफ़ी पवित्र जानवर है, क्योंकि इस प्रकार से हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है कि गाय जहाँ भी निर्भयपूर्वक सांस लेती है, उस जगह का वातावरण काफ़ी स्वच्छ हो जाता है और वहाँ के सभी प्रकार के पाप भी नष्ट हो जाते हैं। वैदिक काल में गायों की संख्या मनुष्य की समृद्धि का मानक हुआ करती थी। गाय के दूध में सात एमिनो एसिड के प्रोटीन पाए जाते हैं, जिससे हड्डियों का किसी भी प्रकार का रोग नहीं होता है और हड्डियाँ भी मजबूत होती हैं। गाय को माता के तुल्य माना गया है और गाय के दूध को अमृत के तुल्य यूँ ही नहीं माना गया है। जब नवजात शिशु को माँ का दूध उपलब्ध नहीं हो पाता है तो गाय के दूध का ही आसरा रह जाता है। उस नवजात शिशु को गाय का दूध ही पिलाया जाता है।
हमारे यहाँ भारतीय गाय के दूध में मिलने वाले प्रोटीन से हृदयघात यानी कि हार्ट अटैक, डायबिटीज़ और मानसिक रोग की समस्या भी ठीक करने में अहम भूमिका निभाती है। माना जाता है जिस घर में वास्तु दोष हो वहाँ पर गाय रखनी चाहिए, क्योंकि गाय के रखने से किसी भी प्रकार का वास्तु दोष खत्म हो जाता है। शास्त्रों और विद्वानों के अनुसार कुछ पशु पक्षी ऐसे हैं जो आत्मा के विकास यात्रा के अंतिम पड़ाव पर होते हैं। उनमें से गाय भी एक है। इसके बाद इस आत्मा को मनुष्य योनि में आना ही पड़ता है। अर्थात हम इस तरह कह सकते हैं कि मनुष्य योनि में आने से पहले आत्मा गाय की योनि में जन्म लेती है। यदि आपको घर से निकलते हुए रास्ते में गाय के दर्शन होते हैं तो यह एक शुभ संकेत है। गाय को लक्ष्मी का प्रतीक भी माना जाता है, इसलिए इस संकेत का मतलब है कि आपको जल्दी ही अपने घर में लक्ष्मी का आगमन होने वाला है। साथ ही आपके रुके हुए संपूर्ण कार्य भी पूरे होने वाले हैं। गौ माता को गुड़ खिलाने से सूर्य ग्रह मजबूत होता है। सूर्य देव की कृपा से व्यक्ति को राजयोग की प्राप्ति होती है। मंगल ग्रह को भी शांत करने के लिए गाय को रोटी खिलाने का प्रावधान है। कामधेनु गाय से भी ज़्यादा शुभ और लाभकारी कृष्णा गाय को माना जाता है। कृष्ण के प्रिय और कृष्ण के रंग के समान ही इसका रंग है, इसलिए इसे कृष्णा गाय भी कहा जाता है।